दोस्तो अगर आपने गुली बुली और मिश्टर मीट पार्ट वन नहीं देखा तो सबसे पहले आप उसे देख ले नहीं तो आपको ये स्टोरी पूरी तरह समझ में नहीं आएगी तबी बाबा को नीचे एक घर दिखाई देता है बाबा बादल को नीचे उतरने को कहते है बाबा ने कहा लगता है इस घर में कोई नहीं रहता आज रात हम लोग इस घर में रह सकते है जिसके बाद रौड गुली बुली शौन और बाबा पीजा खाने बैट जाते है उन महसूस होती है। रौर बाहर जाके देखता है लेकिन शौन बाहर भी नहीं था रौर गुली बुली और बाबा को उठाता है रौर ने कहा शौन यहाँ पर नहीं है मैंने बाहर जाके भी देखा लेकिन शौन बाहर भी नहीं है ये सुनके गुली बुली और बाबा टेंशन में आ जाते है बाबा ने बाबा से कहा शौन कहीं खो गया है क्या तुमने शौन को कहीं देखा है बाबा ने बाबा से कहा मैं तो सो रहा था मुझे नहीं पता कि शौन कहां गया है रोड ने कहा कहीं शौन को मिश्टर मीट पकड़ के तो नहीं ले गया बाबा ने कहा ऐसा कुछ नहीं शौन यही कही होगा बाबा ने कहा जल्दी से बादल पे बैट जाओ हम बादल पे बैट के शौन को ढूंडते है रोड गुली बुली और बाबा बादल पे बैट जाते है बादल उड़ने लगता है रोड गुली बुली और बाबा शौन को उस जंगल में ढूंडते है काफी देर हो जाती है लेकिन उन लोगों को शौन कहीं नहीं मिलता रोड ने कहा बाबा हमने हर जगा देख लिया लेकिन हमें शौन कहीं नहीं मिला बाबा ने कहा हम सबको मेरे घर जाना होगा मेरे पास एक जादूई गोला है उस जादूई गोले से हम समय से पीछे देख सकते है हमें पता चल सकता है कि आखिर उस घर से शौन कहा चला गया और हमें ये भी पता चल सकता है कि इस वक्त शौन कहां पर होगा ये सुनके रौर गुली और बुली बहुत खुश हो जाते है बाबा ने बादल से कहा जल्दी मेरे घर पर चलो बादल ने कहा ठीक है बाबा बादल बाबा के घर की तरफ जाने लगता है थोड़ी देर में सब लोग बाबा के घर पर पहुँच जाते है बाबा घर के अंदर से जादूई गोला लेकर आते है बाबा ने कहा पहले हम ये देखते है कि उस घर में शौन के साथ क्या हुआ था बाबा मंत्र पढ़ते है मंत्रा पढ़ते ही उस जादूई गोले में कुछ दिखाई देने लगता है बाबा ने कहा इस वक्त हम सो रहे थे और तब शौनबी हमारे साथ था मिश्टर मीट को देखके रोड गुली बुली और बाबा बहुत ज्यादा डर जाते है वो लोग देखते है कि मिश्टर मीट के आने के बाद वहाँ क्या हुआ था रोड गुली बुली और बाबा के होश उठ जाते है रोड ने कहा देखा मैंने पहले ही कहा था कि ज़रूर सौन को मिश्टर मीट पकड़ के ले गया होगा गुली ने कहा बाबा अब हम लोग क्या करेंगे बाबा ने कहा हमें देखना होगा कि इस वक्त शौन किस हालत में है बाबा फिर से मंत्र पड़ते है मंत्र पड़ते ही जादूई गोले में शौन दिखाई देने लगता है रोड गुली बुली और बाबा ने देखा कि शौन जोड जोड से चिला रहा था और कह रहा था कि मुझे मत मारो और तबी जादूई गोला बंध हो जाता है। रोड ने कहा मिश्टर मीट ने सौन को कहा पकड़ के रखा है ये हमें कैसे पता चलेगा। बाबा ने कहा ये पता लगाने के लिए मुझे थोड़ी देड़ ध्यान लगाना होगा। बाबा ध्यान लगाते है। गुल्ली और गुल्ली बहुत ज्यादा डर जाते है। तो दोस्तों क्या रोड गुल्ली बुल्ली और बाबा शौन को दूसरी दुनिया से बचा कर वापस ला पाएंगे या फिर मिश्टर मीट सब को मार देता है। ये सब हम देखेंगे गुल्ली बुल्ली और मिश्टर म कर दे